Welcome to doctor Easy online pharmacy classes. आज का टॉपिक है synthesis of mefenamic acid. Mefenamic acid कैसे बनाई जाए, ठीक है, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, साथ में यूजेज डिस्कस करेंगे इसके Mefenamic acid के। तो जो Mefenamic acid होती है वो non steroidal anti inflammatory drug होती है। क्या होती है? Non steroidal anti inflammatory drug. तो और एक तरीके की ये नॉन सेलेक्टिव कॉक्स इनहिबिटर है। नॉन सेलेक्टिव क्यों है? क्योंकि ये कॉक्स वन और कॉक्स टू दोनों को इनहिबिट करती है, इसलिए नॉन सेलेक्टिव बोलते हैं कॉक्स इनहिबिटर। दूसरा जो एंथ्रानिलिक वो Mefenamic acid है वो एंथ्रानिलिक एसिड डेरिवेटिव होता है। कैसे? एंथ्रानिलिक एसिड का ये स्ट्रक्चर दिया गया है। अब दिखाते हैं हम आपको Mefenamic acid का स्ट्रक्चर। Mefenamic acid का जो स्ट्रक्चर है वो ये है, ये है, ठीक है, और एंथ्रानिलिक का ये। तो एंथ्रानिलिक एसिड पाया जाता है Mefenamic acid के स्ट्रक्चर में, ये ये देखिए, ठीक है, इसीलिए Mefenamic acid को एंथ्रानिलिक एसिड का डेरिवेटिव कहते हैं, ठीक। अब बात करते हैं इसकी प्रॉपर्टी के। Mefenamic acid analgesic property show करता है, antipyretic with poor anti inflammatory property, ठीक। Analgesic मतलब पेन रिलीफ, दर्द निवारक, एंटीपायरेटिक मतलब फीवर को जो कम करे या बुखार को कम करे, और Anti-inflammatory मतलब स्वेलिंग को जो कम करे, ठीक है। अब बात करते हैं इसकी सिंथेसिस की। सिंथेसिस की बात करने के लिए देखिए ये है मेन सिंथेसिस पे आ जाते हैं। तो सिंथेसिस के लिए Mefenamic acid के लिए स्टार्टिंग मटेरियल होता है टू क्लोरो बेंजोइक एसिड। आप टू क्लोरो क्यों कहते हैं, इसकी नंबरिंग कर लीजिए one two three four five six. तो बेंजोइक एसिड ये इतना पार्ट हो गया आपका, phenyl plus C O H benzoic acid हो गया, और टू पोजीशन पे क्लोरो के कारण इसे टू क्लोरो बेंजोइक एसिड कहते हैं। इसकी रिएक्शन कराते हैं टू थ्री डाईमिथाइल एनिलिन से। ये स्ट्रक्चर है, ये इतना इतना जो पार्ट है ये देखिए एनिलिन है, ठीक। अब टू थ्री पोजीशन पे इसकी नंबरिंग कर लीजिए one two three four five six, और टू थ्री पे क्या है, दो मिथाइल ग्रुप, तो इसलिए टू थ्री डाईमिथाइल एनिलिन। इसका दूसरा नाम टू थ्री जाइलिडीन कहते हैं। इन दोनों की रिएक्शन कराते हैं क्यूप्रिक ऑक्साइड के प्रेजेंस में, साथ में हीट करते हैं सेवन आवर के लिए in presence of anhydrous potassium carbonate. जब दोनों आपस में रिएक्शन करते हैं तो कैसे करते हैं, इसका टू क्लोरोबेंजोइक एसिड का सी एल और टू थ्री डाईमिथाइल एनिलिन का एच आपस में रिएक्शन करके दोनों ये एच सी एल के रूप में निकल जाते हैं। फिर क्या होता है, ये जो एनहाइड्रस के टू सी ओ थ्री का के इस एच को रिप्लेस करके ये साल्ट बना देता है, ठीक है, सी ओ के बना देता है। आप देखिए ये सी एस, एस सी एल के रूप में निकल गया और इतना जो पार्ट है वो डायरेक्ट यहाँ से ऐड हो जाएगा, ये ऐड हो गया N H phenyl C H three C H three, ठीक। मतलब ये वाला जो एन एच है उसका एन है, ये डायरेक्ट इससे फिनाइल से अटैच हो जाएगा, ये अटैच हो गया, ठीक है। अब क्या होगा, इस ये कंपाउंड का हम करेंगे acidic hydrolysis in presence of dilute HCl, ठीक। तो जब साल्ट का हाइड्रोलिसिस करते हैं तो क्या बनता है, एसिड बनता है। सिंपल सा यही है, साल्ट का जब हाइड्रोलिसिस करते हैं तो क्या बनता है, एसिड, ठीक, प्लस एसिड बनेगा, ठीक। आप कैसे करेंगे, डाइल्यूट एच सी एल है तो इसकी रिएक्शन करा दो सिंपल, यहाँ से जो ब्रेक करेगा ये सी एल ये एच, अगर आपको सिंपल ही करना तो ये के सी एल बना देगा, के सी एल के रूप में निकल जाएगा, और ये एच इस ओ के साथ ऐड हो जाएगी, ये देखिए ओ, और आपका प्रोडक्ट बन जाएगा जिसका नाम है Mefenamic acid, ठीक। सिंपल फिर से बता देता हूँ, टू क्लोरो बेंजोइक एसिड का सी एल और टू थ्री डाई मिथाइल एनिलीन का ये एच आपस में रिएक्शन करके एच सी एल के रूप में निकल जाएंगे, और ये जो सी ओ एच है ये सी ओ एच इससे रिएक्शन करके क्या करेगा, साल्ट बना लेगा, के मतलब एच हटा के एच के के लग जाएगी, ठीक, और आपका ये प्रोडक्ट बन जाएगा। फिर इसका हम एसिडिक हाइड्रोलिसिस करेंगे in presence of dilute HCl, तो क्या होगा, जो साल्ट है वो हाइड्रोलाइज करके एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा। अगर आपको वैसे ब्रेक करके बात करनी है तो ये एच सी एल, ये सी एल के के साथ रिएक्शन करके के सी एल के रूप में निकल जाएगा, और जो एच है वो इससे अटैच हो जाएगा, ये देखिए अटैच हो गया और बन गया प्रोडक्ट मेफेनिक। अब बात करते हैं यूजेज की। Mefenamic acid यूज्ड के यूजेज क्या क्या हो सकते हैं। It is used as analgesic for short term relief from dysmenorrhoea, ठीक है। Next it is used as NSAID, NSAID के रूप में Mefenamic acid को यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट यूज है it is used for the treatment of rheumatoid arthritis, osteoarthritis and fever, ठीक। लास्ट यूज है it is used for mild, दो बार माइल्ड लिखिए, mild, mild to moderate pain, mild to moderate pain को ठीक करने के लिए हम Mefenamic acid को यूज कर सकते हैं, ठीक है। Thank you. Simple mefenamic acid का जो यूज होता है एज ए NSAID, ठीक, मतलब फीवर के लिए, पेन के लिए यूज होता है और कुछ हद तक स्वेलिंग कम करने के लिए, ठीक। Thank you.